है यह लो दोस्तों एलकम टू माई यूट्यूब चनल एट्स ट्लेड विट स्टॉक मार्किट दोस्ता जम बात करने वाले ITC Limited के बारे में आज ITC में भारी गिरावट देखने को मिली जो यहाँ पर अभी इतनी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है ITC का शेर लगबल लगबल दोसो पांस रुपी के आसपस फिर से बहुत चुका है तो यहाँ पर काफी लोगों को जो की ITC में तेजी की वेट कर रहे थे और काफी लोग उपर की तरफ माल हो रहे उसको भी डाउट हो रहा है कि यह जो ब्रेक आउट हुआ था रिसेंटली वह यह क्या यह फेल हो गया है तो इसके बारे में जानने की कुशिश करेंगे कि क्या ITC और फिर से गिरेगा और 180,160 का लेवल फिर से आ जाएगा तो इन सभी possibility को यहाँ पर जानने की कोशिश करेंगे और इसके बाद मेरा क्या नजरिया है ITC के उपर और मैं क्या मनता हूँ उसके बारे में भी जाननी की कोशिश करेंगे तो इस वीडियो के साथ पुरा पुरा बना रहे हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंक्रेज करिए और मेरी चैनल पे नए हो तो जरू से ज प्रतिशत की गिरावट इतने हैवी वेटे स्टोक में दोस्तों अगर तीन प्रतिशत की गिरावट आएगी तो यहाँ पे निप्टी में भी गिरावट आना बिल्कुल ते है तुरू आउट दे यहाँ पे गिरावट का सिलसला जारी रहा उसके पीछे एक बड़ी खबर करके आरी जो गवर्मेंट ने एक रिसंट्री सिग्रेट के उपर पॉलिसी चेंज करी है जिसका पूरा पूरा नेगीटिव असर हमें आईटीसी में देखने को मिल रहा है पहले कारोबार की डिटेल जानेंगे कि क्या लोगों ने यहाँ पर माल उठाया है कि बेचा है क्य करें 211 रुपे 45 पिसे आईपी 211 रुपे 50 पिसे का लोग यावे 204 रुपे 50 पिसे का फाइनली एड्जेसर क्रोजिंग प्रेस की बत करें 25 रुपे 40 पिसे कारोबार यहाँ पर तकड़ा हुआ है बहुत बढ़ा वोल्यम देखने को मिला है चार करोड़ नंबे लाक सरसर की ट्रेडिंग जिसमें से बात करें दो करोड़ 37 लाक से तालीस जाशेट की डिलीवरी परसंटेज ओफ डिलीवरी देखें दोस्तों 48 देश्यम दोग चार जिरो तो दोस्तों यहां पर यह बात सही है कि बड़े वुल्यूम के साथ गिरावट आई है उसमें कोई दोर इसको आपको बिल्कुल भी नहीं बुलना चाहिए यहां पर क्या चेंजिस हुए है क्या सरकार ने बड़ा डिसीजन लिया है इसके बारे में बताने की कोशिश करूँगा इसके लिए मैं आपको तब बिजने स्टांडर की वेबसाइट पे लेकर आया हूँ यहां पर सकते आई टी सी डिप 3% on profit booking as government drafts law to rise legal smoking age तो दोस्तों यहां पर smoking को लेकर के यहां पर government ने बड़े rules में फेर बदली की है जिसका असर आपको पता होगा कि cigarette पर पढ़ेगा और cigarette पर पढ़ेगा तो आई टी सी बिलकुल भी बच नहीं बाएगा तो यहां भी क्या चेंजिस करी है उसके बारे में बताना चाहूंगा तो दोस्तों यहां पर government ने जो बहुत बड़ा change किया है और age group को लेकर के किया है मतलब की पेहले गया था कि 18 साल के उपर के बच्चे ही cigarette पी सकते ऐसा यहां पर रूलता उसको अभी change करके अभी 21 साल कर दिया है मतलब की अभी 21 साल के पकड़ा गया तो वह कानून का उलंगन होगा तो यह अपने बहुत बड़ा जटका है वही से आईटी से को देखें पर अगर यहां पर रूल्स एथे तो आपको पता होगा कि 18 साल के नीचे वाले बच्चे भी पहले पिया ही करते थे सिग्रेट जो पीते हैं वहां पर को इतना ज़्यादा देखने नहीं गया था हाला कि उसको अभी बढ़ा करके 21 साल अभी दोस्तों शकल देखके आप कैसे बेचानों कि यह लड़का 18 साल का है या कि सल का विस्ते ओन पेपर देखो के तो आपको सही है जटका लगता हो दिखाई दे रहा है पर दो पीने वाले है वह सिग्रेट मुझे नहीं लगता कि छोटने वाले है वन ऑप दी एरिजन था जो कि मुझे लगता यहां बाजार को इसा लगा कि थोड़ा बहुत आटी सी के रेविन्यू में यहां पर जटका लग सकता है आगे और एक चिंजिस करी है उसके बारे में बताना की जाएगी ऐसा भी यहां पर union health ministry ने यहां पर रूंस जारी करा है जो की अपनेप में बहुत नेगेटिव है वैसे देखा जाए तो पर यहां पर हमें आज जबारी हां गीरावट देखने को मिली है और यहां पर तीसरी और एक जो अपडेट थी उसने गैना जो कि प्रोपर हिंदी वर्ड अभी याद नहीं आ रहा है तो मैं चुटक ही बोलूँगा तो उसके ओपर भी आपर लोक रगाई गई है और उसके ओपर फाइन भी बढ़ाई गई है तो दोस्तों यहाँ पे तीन एंब बड़ी चिंजिस थी सिग्रेट और तोब को कर ले करके जिस टेंक और न्यू सेग्रेट पलिसी वह तो आपको पता है मैंने जिसे बता है पर एनलेशिस टे लॉंग टम स्टोरी इंटक्ट दोस्तों यहाँ पर जो लॉंग टम स्टोरी थी जो कि पर विसाभी को बहुत ज़्यादा बुलिश तिक्री थी तो वह अभी भी यहाँ पर कुछ भी नहीं होने वाला और यहाँ पर उसने बता है कि आप जो आइटी सी के रेविन्यूस है उसमें इतना ज्यादा हमें कुछ भी गिरावट देखने को नहीं मिलेगी तो दोस्तों मुझे लगता है आपको भी बिल्कुल पेनिक करने की जर्दत नहीं मैंने जैसे बता है और एक न्यूस के बारे में बतने की कोशिश करूँगा उसके लिए में आपको इस सजन की फोटो दिखाना जाओंगा संजीव पूरी जो की चेर्मेन एंड मेनेजिंग डिरेक्टर है इस लिमिटेड की यहाँ पर उन्होंने इसा बयान दिया कि आईटी से एमिंग इनर्जी वह यूज़ करते हैं मलब के आई टी सी की प्लांट को चलाने के लिए जो भी एनर्जी यूज़ होती है उसका यहाँ पर उस वह अभी एनर्जी रिन्योवल्बल एनर्जी के तोर पर यूज़ करेंगे एंडर पर से इसा यहाँ बोला है तो आपने बहुत लेवल आपके सामने यहाँ आज कीैंडल देखें बड़ी कैंडल बनी है तो फिल्कुल भी नहीं भूलना चाहिए अभी जो इंपोर्टेट लेवल है 197 का वोज आउन करना है अगर 197 के नीचे क्लोजिंग देता है मैं इसा नहीं बुलाओ कि इंट्रेडे में हो सकता है लेवल तूड़ी जाए अगर इसके नीचे क्लोजिंग दी तो आपको थोड़ा बहुत होने की जरूरत है मुझे लगता है 197 के उपर जब तक रहेगा तब तक मुझे नहीं लगता है कि ITC में इतने ज़्यदा कोई प्रभाव बढ़ेगा तो अभी बात करें तो अगर आपने माल होल्डर के रखा है या तो फ्रेश पोजिशन बना रहे तो आप यहाँ बना सकते हो एक गिरावट का फाइदा ले सकते हो आपका स्टोप लोस 197 के थोड़ा सा नीचे होना है तो दोस्तों पहले तो यह बात क्लियर हो गई कि जिस किसे ने वोल्डिंग ले रखी है उसका स्टोप लोस का हराना चाहिए अगर यहाँ पर अभी उपर जाता है तो 218 का जो हडल है वो पहले तोड़ना जरूरी है उसके बाद ही 235 और 250 के लेवल हमें देखने को मिल सक करना चाहिए क्योंकि आप विकली चार्ट पे और बड़े टाइम ट्रेम पे ब्रेक आउट देखने को मिला था तो इतना बड़ा ब्रेक आउट नॉर्मली फेल होता नहीं है यहाँ बात करूं आरे से का लेवल की तो आरे से का लेवल हाला कि थोड़ा बहूर नेगिटीव करने की जरूद नहीं है मैं चाहूंगा इस लेवल को आप वोच आउट करिए और अपनी स्टड़ी कंड़क किजिए उसके बाद ही कोई डिसीजन लेने की कोशिच कर जिए मैं फिर भी फिर से एक बार बोलना चाहूंगा आपको यहाँ पे आई टीसी में बिल्कुल भी प दिस्क्रिप्शन में दी है वहाँ से जाके आप अगर आप जिरो दमें एक आउंट ओपन करते हों तो मेरी दर्फ से आपको एडिशनल में लेगी मेरी जो प्राइम चैनल है उसमें आपको जगा दी जाएगी मिलते हैं दोस्तों अगले वड़े के साथ तब तक के लिए थ नापको जाओे लिए ए वड़े बोलाई उ्लोगे कर दोस्तों चैनली प्री जावाँ याद वड़े जाद्यूडे कर दोस्तों पालाई और लोक्तियों तोस्तों प्राइब आप दोस्तों याज़े